शराबबंदी आंदोलन की नेता पूनम अंकुर छाबड़ा ने पीएम नरेंद्र modi और मुख्यमंत्री Ashok Gaholt को पत्र लिखकर कोरोना के खत्म होने तक शराब की बिक्री पर रोक लगाने की मांग की है। पूनम अंकुर छाबड़ा ने कहा कि ठेके खुलने के बाद लोग घर बैठकर शराब का ज्यादा सेवन करेंगे, जिससे घरेलू हिंसा और आपराधिक मामलों में बढ़ोतरी होगी। उन्होंने कहा कि गरीब लोग तो शराब खरीदने के लिए महिलाओं के गहने तक बेच देंगे। ऐसे में सरकार को शराब पर तुरंत रोक लगानी चाहिए।
दोस्तों, भारत सरकार ने आज एक निर्देश जारी किया है कि पूरे भारत देश में शराब, गुटखा, पान, बीड़ी, सिगरेट की दुकान खोल दी जाए। ये सुन के मुझे बहुत ज़्यादा गहरा झटका लगा है। मैं बहुत दुखी हूँ उस फैसले से और कड़े शब्दों में इस फैसले की निंदा करती हूँ। इसी बाबत आज मैंने एक खत प्रधानमंत्री जी को और Rajasthan के मुख्यमंत्री जी को लिखा है, जिसमें मैंने उनसे कहा है कि आज इस समय जब लोगों की जान को बचाना आप लोगों का मुख्य उद्देश्य होना चाहिए, तो शराब और नशे की दुकान खोलकर आप लोग उनकी जान को जोखिम में डाल रहे हैं। दोस्तों, WHO की एक रिपोर्ट के अनुसार अगर कोई भी व्यक्ति इस कोरोना महामारी के समय शराब का सेवन करता है तो उसकी जान भी जा सकती है। इस रिपोर्ट को भी भारत सरकार ने अनदेखा किया है। सबसे मेन बात जो है, अगर शराब की दुकान खोल दी जाएंगी तो जिस नियम का सबसे बड़ा उल्लंघन होगा वो होगा सोशल डिस्टेंसिंग का।